हेलो स्टूडेंट्स, तो मैं अभी calculus डिस्कस कर रहा हूँ, particularly calculus for the physics, right. और ये इलेवेंथ physics सीरीज है और इसमें जेई neet और बोर्ड कवर हो रहा है। तो ये इलेवेंथ जो भी स्टूडेंट्स है ना, उनके लिए खास करके बहुत इंपॉर्टेंट है। और क्योंकि इसका ये मतलब एक तरह से बोले तो ये आपको physics में calculus का क्या एप्लीकेशन है, खास करके आपका ये जो दो टॉपिक है, आपका डिफ्रेंसिएशन और एक आपका आ जाएगा इंटीग्रेशन, ठीक है बच्चों। तो ये हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करेंगे और इसका physics में कैसे यूज करते हैं। और जो मैं नेक्स्ट टॉपिक तुम लोगों को पढ़ाने वाला हूँ उसमें ग्राफिकल एनालिसिस, इसमें भी हमारा यूज होगा, ठीक है ना। खास करके ये नॉन यूनिफॉर्म क्वांटिटीज़ के लिए यूज होता है, ठीक है ना। तो अगर बात मैं करूँ डिफ्रेंशिएशन का, ठीक है, तो उसको डिटेल्स डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। उसके बाद इंटीग्रेशन। तो अब आप लोग मुझे बताओ ये डिफ्रेंशिएशन जो होगा ना, एक्चुअली calculus आपके लिए क्या है, एक मैथमेटिक्स का नया ब्रांच है जो अभी आप नाइन टेंथ में पढ़ रहे थे उसमें calculus नहीं था, लेकिन अभी हम लोग इसमें डिटेल्स में डिस्कस करेंगे और physics में काफ़ी यूज होने वाला है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ डिफ्रेंसिएशन की बात करूँ, डिफ्रेंसिएशन, ठीक है, टी आई डिफ्रेंसिएशन, तो ये क्या है, एक तरह से बोले it is mathematics of the change, mathematics of micro change, small change, ठीक है ना, माइक्रो चेंज, राइट। ये है आपका। मान लो जैसे कि आप चेंज की बात करते हो ना, तो चेंज में आप ऐसा बोल सकते हो दो तरह का चेंज है, एक एवरेज चेंज है आपका एवरेज चेंज, और एक आपका माइक्रो चेंज। माइक्रो चेंज बोलो या physics के हिसाब से इसको एक और बोल सकते हो instantaneous change, instantaneous change, right. तो हम लोग जनरली जैसे कि आपको एग्जाम्पल के लिए एवरेज स्पीड, ठीक है ना, तो एवरेज स्पीड आपका क्या होगा, टोटल डिस्टेंस है ना, total distance by total time, total distance by total time. तो एक तरह से इसको बोले तो ये delta S by delta T, तो ये क्या एवरेज चेंज है, ठीक है ना, ये एवरेज चेंज है, चेंज है। और यही अगर आपका डेल्टा टी अगर आपको टेंड्स टू जीरो, मतलब बहुत स्मॉल हो जाता है, तो हम लोग इसको d by D T of S लिखते हैं, और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, डिफरेंशिएशन बोलते हैं। तो थोड़ा इसका हम लोग मैथमेटिकल फॉर्मेट देखते हैं, और भी मैं कुछ एग्जाम्पल से आपको समझाता हूँ, ठीक है ना। जैसे आप समझो, देखो, जैसे एरिया सर्कल है, ठीक है, आपका सर्कल है, जैसे ये सर्कल है, रेडियस आर है। अब मैं रेडियस को थोड़ा चेंज कर दिया, आर प्लस डेल्टा आर कर दिया, अब ऐसा ये एरिया, तो ये आपका चेंज इन एरिया हो गया। अगर delta R small, delta R क्या है आपको, ये आप मान लो स्मॉल चेंज इन रेडियस है, डेल्टा आर क्या है, small change in radius, small change in radius, ठीक है। और ये डेल्टा आर इसको calculus में डी आर लिखते हैं। अगर डेल्टा आर अगर फाइनाइट अगर चेंज होगा ना तो उसको आप लिखोगे डेल्टा आर, और अगर स्मॉल चेंज होगा तो आप डी आर लिखोगे, ठीक है ना। तो ये ध्यान देना है, स्मॉल चेंज रेडियस को हम लोग डी आर लिखेंगे। और उसी के कोरस्पॉन्डिंगली जो ये देख रहे हो आप लोग, तो ये आपका डी ए, तो डी ए क्या हुआ, small change in area, right. ये क्या हुआ, स्मॉल चेंज इन एरिया हो गया, right, small change in area. तो एक टर्मिनोलॉजी आ रहा है D A by D R, ठीक है ना, D A by D R, इसको ऐसे भी लिखते हैं। तो ये हुआ change in area, small change in area with respect to radius. क्या हो गया, small change in, small change in area, small change in area with respect to radius, with respect to radius, ठीक है, ये हो गया, है ना। अब देखो और भी एक, अ, मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, जैसे कोई ले लो आप ऐसा, ये आप, अ, स्क्वायर ले लो, एल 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 एल, है ना, सारा साइड बराबर है, एरिया जो होगा एल स्क्वायर, ये इनिशियल एरिया। अब थोड़ा इसको एक्सटेंड कर दो, L plus delta L, L plus delta L, L plus delta L, right, L plus delta L, और डेल्टा एल मान लो आप, या आप ऐसा इसको लिख लो डी एल, ठीक है ना, डी एल का मतलब स्मॉल चेंज है ना, ठीक है, ये एल डी एल, तो डी एल क्या हुआ, स्मॉल चेंज, ये स्मॉल चेंज इन लेंथ हो गया, ठीक है ना, स्मॉल चेंज इन लेंथ, ठीक है, स्मॉल चेंज। तो अब ये जो आप एरिया फाइनल लोगे ना, ये L plus D L, L plus D L का होल स्क्वायर, ठीक है, एल प्लस, तो इसको एक्सपेंड कर दो, L square two L D L plus D L का होल स्क्वायर। अब ये ध्यान देना, डी एल क्या है, बहुत स्मॉल है, वेरी स्मॉल है। अब इसे वन बाई टू है और वन बाई टू का स्क्वायर करो तो और स्मॉल हो जाएगा। छोटा क्वांटिटी को अगर आप मल्टीपल, मल्टीपल स्क्वायरिंग कर रहे हो, इसको बार बार स्क्वायर कर रहे हो, तो वो छोटा होते जाता है। तो आप ये मतलब समझो कि बहुत बहुत और ज़्यादा छोटा हो रहा है, वेरी वेरी स्मॉल हो रहा है, वेरी वेरी स्मॉल हो रहा है, ठीक है। अब देखो हम लोग करते क्या है, चेंज इन एरिया निकालते हैं, है ना। तो D A, D A is equal to क्या होगा, A final minus A initial. तो L square two L D L, ठीक है, प्लस डी एल का होल स्क्वायर और माइनस एल स्क्वायर, ये गया। और इसको अप्रोक्सीमेटली आप जीरो मान सकते हो, D L is very very small. तो D A is equal to two L D L. अब एक और क्वांटिटी डिफाइन करते हैं, D A by D L, तो two L D L by D L, तो डी एल डी एल गया, तो D by D L of area is equal to two L, या D by D L area के बदले आप क्या लिख सकते हो, L square is equal to two L.
तो देखो ये जो अभी मैंने किया ना, ये जो प्रोसेस, अब ये अभी मैंने एल स्क्वायर के लिए किया तो अपना आंसर क्या आ गया, टू एल। अगर ये देखें तो है क्या ये, ए स्मॉल चेंज इन, है ना, क्या है ये, a small change in area, a small change in area with respect to length, right, with respect to length. तो ऐसा क्या होता है कि अब ये डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज में हम लोग स्मॉल चेंज देख रहे हैं with respect to another quantity. तो अभी एल स्क्वायर के लिए किया तो टू एल आ गया। मान लो अगर कोई एल क्यू होगा, एल फोर होगा, एल फाइव होगा, तो ये बार-बार हम लोग ऐसा प्रोसेस नहीं करेंगे। उसके लिए मैथमेटिक्स क्या करता है कि कोई इजी आपका डिवाइस डेवलप करता है, कि इजी फार्मूला डेवलप करता है कि जिससे कि आपको अदर कैलकुलेशंस के लिए, स्मॉल चेंज के लिए आपको यूजफुल हो जाए, कि वो बार-बार ये हम लोग फंडामेंटल प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे। तो उसी जो नया जो हम लोग मेथड डिस्कस कर रहे हैं वो आपका डिफरेंशिएशन कहलाता है, ठीक है। तो फिलहाल हम लोग जो जैसे कि d by d L of L square two L, तो उसी तरीके से आप सोच लो, आप ऐसे अगर d by d x of x square, तो ये क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको आइडिया मिल रहा है, ठीक है ना। और ये कुछ नहीं, एक चेंज है with respect to another quantity. D by D Y of Y square two Y हो जाएगा। अब ये डी बाई डी एक्स ये एक साइन है, एक सिंबल है, ठीक है ना। ये कोई ऐसा नहीं कि डी डी गए, मैथमेटिकल कुछ प्रोसेस नहीं है, सिंबल है। मतलब ये क्या हुआ, change in any quantity with respect to x, क्या हो जाएगा, change in any quantity, right, any quantity with respect to x, with respect to x. मतलब आपको ध्यान देना है कि ये एक सिंबल है, एक यहाँ पर आएगा, एक यहाँ पर आएगा, है ना। Change in any quantity with respect to other quantity, ऐसा आएगा, ठीक है। अब वो इसका फंडामेंटल प्रोसेस मैं सिखा दिया हूँ आपको, एक तरह का सिंपल डिफरेंस निकाल करके और रेशियो लिया गया था, और इसके अलावा ये कोई नया चीज़ नहीं है, बस इसी का अब हम लोग अब वो बार-बार फंडामेंटल प्रोसेस से नहीं गुजरेंगे। आ, मतलब आपको एक मैं formula d by d x यहाँ पर x to the power n, तो n x n minus one, ये हम लोग, अ, फार्मूला यूज करने वाले हैं। और बहुत सारे फंक्शन हैं, जैसे, अ, डी बाई डी एक्स ये ऑफ साइन एक्स, तो इसका होता है कॉस एक्स होता है। D by d x of cos x का जो होता है माइनस साइन एक्स होता है, ठीक है। इस तरह से वो आप चैप्टर बाई चैप्टर जो तुम्हें यूज आने वाला है उसका यूज करेंगे। ज़्यादा हम लोग अभी प्रेजेंटली जो first chapter motion the straight line के कॉन्टेक्स्ट में मैं भी डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो उसमें ये यूटिलाइज होने वाला है d by d x of x n, right.
तो जैसे मान लो अगर आप d by d t of t का पावर एन, तो ये हो गया n t n minus one, right. N t d by d t of t का पावर थ्री, तो three t three minus one, तो this will be three t square, right. अब जैसे मान लो कि आप देखो कि कोई एक ब्लॉक है और ये मूव कर रहा है भी, अब ऐसा या आप समझो कि जैसे आपको, आ, वेलोसिटी, ये वेलोसिटी क्या है, change in position, right, change in position with respect to time है, राइट। तो v is equal to d by d t और यहाँ पर क्या फील्ड अप हो जाएगा, x। उसी तरह से a आपका d by D T, यहाँ पर क्या फील्ड हो जाएगा, v, ये हो गया वेलोसिटी। मतलब क्या है आपका, this is the change in velocity with respect to time, ठीक है। तो ये देखने में आपको ये मैथमेटिकल लग रहा है, लेकिन अगर आप इसको फिजिकली समझने का ट्राई करोगे तो आपको फील आने लगेगा, ठीक है ना। ये instantaneous velocity d by d t of x, ठीक है। तो अब जैसे आप समझो कि आप मान लो ये आपका कोई ब्लॉक है और ये मूव कर रहा है इधर, एक्स जीरो टी जीरो, इसका पोजीशन दिया है फाइव टी स्क्वायर। अच्छा, एक और चीज़ ध्यान देना, d by d x of यहाँ पर कोई कांस्टेंट क्वांटिटी है तो कांस्टेंट में कोई चेंज नहीं है, चेंज का आप डिफरेंस नहीं निकाल सकते, ठीक है ना। तो वो जो होगा उसका आंसर क्या होगा, जीरो होगा। और d by d t of मान लो कोई सपोज that कि सी कांस्टेंट है और एक्स एन, तो ये जो अब ये प्योर कांस्टेंट नहीं है, सी बाहर हो जाएगा, d by d d sorry ये d by d x, d by d x, x का पावर एन, तो c n x n minus one, ठीक है। अब देखो जैसे इसमें find velocity of block, block at t is equal to two second, right. तो देखना, ध्यान देना कि ये t is equal to two पर फाइंड करना है वेलोसिटी, तो v is equal to d by d t of the x, तो d by d t of five t square, right. तो फाइव बाहर हो जाएगा, d by d t of the t square here, तो five into t square, two t two minus one, तो टेन टी एंड टी का वैल्यू टू, तो ten into two twenty metre per second, ठीक है। तो अभी प्रेजेंटली जो मैं असाइनमेंट शीट आपको दूँगा उसमें इस तरह से आपको छोटे छोटे प्रैक्टिस करने के लिए मिलेंगे, और भी जो प्रीवियस लास्ट का नेक्स्ट लेक्चर्स में इसका डिटेलिंग किया जाएगा। लेकिन अभी मेरा जो कोर पर्पस है, फंडामेंटल पर्पस है कि आपको थोड़ा डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन नया नहीं लगना चाहिए, वो उसको आपको मतलब इंट्रोड्यूस हो जाना है, ठीक है। तो I hope आप डिफरेंशिएशन का थोड़ा आपको एक्सपोजर मिल चुका है। थोड़ा मैं बात करता हूँ इंटीग्रेशन का, ठीक है। तो अब देखो इसमें आप बात कर लो इंटीग्रेशन का, ठीक है। और ऐसा इसमें देखो पूरी physics में यूटिलाइज होने वाला है, और जहाँ जहाँ पर ये इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन यूज होगा ना, वहाँ पर मैं इसका इस्तेमाल करने वाला हूँ। तो इसमें कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं है आप लोगों को, ठीक है। और ख़ास करके जो ट्वेल्थ स्टडिंग स्टूडेंट्स हैं उनके लिए बैकलॉग कवरेज का भी ये लेक्चर सब तैयार हो रहे हैं, तो आप लोग आप अपडेट रहिए। मैं कंटिन्यूसली इस पर अपडे-, अभी अपलोडिंग करूँगा, और साथ में ट्वेल्थ का। और अभी आपको ले आप जो अभी नेक्स्ट फाइव फिफ्थ जून को मैं ड्रॉपर बैच स्टार्ट कर रहा हूँ, तो उसका भी अपलोडिंग होगा नीट के लिए पर्टिकुलरली, ठीक है। ओके, तो देखो अब इंटीग्रेशन ले लो। तो ऐसे देखा जाए तो इंटीग्रेशन तो इसमें क्या है, ये एक तरह से बोले तो समेशन, ठीक है, या वर्ड मीनिंग से कलेक्शन, ठीक है ना, कलेक्शन बोलेंगे। एक मैंने स्पेशलाइज तरीके का है, समेशन तो जोड़ते घटाते हैं थ्री फोर सेवन ऐसा नहीं है, एक अलग तरह का समेशन है। या इसको डेफिनेशन वाइज बोलोगे तो it is the reverse process, it is reverse process, it is reverse process of differentiation. तो डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में देखता हूँ, जैसे ये समेशन स्पेशलाइज, जैसे मान लो कि ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, कोई ये ग्राफ है। और अब देखो, अब इसका एरिया निकालना है तुम्हें, क्या निकालना है, एरिया। तो इसका एक तरीका है कि आप छोटे-छोटे स्लाइस ले लो, जैसे ये एरिया ये निकालो, फिर ये एरिया निकालो, और ये पूरा एरिया निकालो, ठीक है, ये।